नमस्कार, मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं SIKAR संदेश। NEET और JEE की तैयारी के लिए SIKAR में पूरे देश भर से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आते हैं अपने सपनों को लेकर, और उनमें से बहुत सारे ऐसे होते हैं जो अपने सपनों को यहाँ की कोचिंग्स, यहाँ की फैकल्टीज़ के दम पर पूरा करते हैं, अपने परिवार का, अपने गांव का और अपने पढ़ाने वाले गुरुजनों का नाम रोशन करते हैं। ऐसा ही एक छात्र Ghanendra हमारे बीच है आज श्री गंगानगर से, और आपने CLC में पढ़ाई अपनी करी, JEE Mains 2024 का एग्ज़ाम दिया और उसमें CLC को आपने टॉप किया 99.87 percentile के साथ। Ghanendra, बहुत बहुत बधाई सबसे पहले तो आपको इतना अच्छा प्रदर्शन करने के लिए।
धन्यवाद।
जब आपके घर वालों को पता चला कि आपने CLC टॉप किया और इतने अच्छा स्कोर किया है, उनका रिएक्शन कैसा था?
जी, उनका रिएक्शन मतलब बहुत बहुत बढ़िया था, वो बहुत खुश हुए थे क्योंकि जिस टाइम उन्होंने मेरे को भेजा था तो उस टाइम ऐसा था नहीं, मेरे को लगा नहीं था कि मैं SIKAR वगैरह आऊँगा पढ़ने, लेकिन फिर भी मेरे को मतलब घर से भेजा गया था, गांव के माहौल में रहा हूँ मैं। तो उसके बाद अभी जब सिलेक्शन हुआ तो घर वालों मतलब गांव के लोग काफ़ी सबने बधाइयाँ वगैरह दी, तो बहुत खुश हुए मेरे मम्मी पापा और सभी, मेरी पूरी फैमिली ने मेरे को बधाइयाँ दी। अ, मेरे को विशेष किए, काफ़ी बढ़िया मेरे को फील हुआ और मतलब बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया था।
अच्छा, मैं एक चीज़ जानना चाहता हूँ कि लाखों की संख्या में स्टूडेंट्स पूरे देश भर से JEE के लिए अटेम्प्ट करते हैं। ऑलमोस्ट फैकल्टीज़ होती हैं जो पढ़ी लिखी होती हैं, वही उनको पढ़ाती हैं, कोर्स भी सेम होता है, सबको पता है कि एनसीईआरटी से आता है, ऐसे पढ़ना है, ऐसे पढ़ाना है, सारी चीज़ें होती है।
हम्म।
लेकिन क्या वो टिप्स होती हैं या क्या वो तरीके होते हैं जिसकी वजह से एक Ghanendra तो इतना बड़ा टॉपर बन जाता है और एक छात्र होता है जो अच्छे स्कोर नहीं कर पाता, उसे या तो फिर से अटेम्प्ट करना पड़ता है या तो फिर उसे अपनी लाइन ही बदलनी पड़ती है?
जी, ऐसा होता है कि आपको मतलब ऐसा नहीं है कि दो दिन पढ़ लिए फिर एक दिन आपने पढ़ा नहीं है, फिर दो दिन मस्ती कर ली, फिर दो दिन पढ़ लिए, ऐसा नहीं करना है। आपको डेली के डेली बेस पे अपना, और एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि आपको दूसरों से कंपटीशन नहीं करना है।
अच्छा।
सबसे पहले खुद से कंपटीशन कीजिए। आपका अगर स्कोर लो है तो आप खुद से कंपटीशन कीजिए कि मेरा मतलब मेरा स्कोर अगले पेपर में मेरे से बढ़िया आना चाहिए। तो आप अगर खुद से कंपटीशन करोगे तो धीरे-धीरे आपका स्कोर बढ़िया हो जाएगा और फिर आप दूसरों से आगे निकल जाओगे, ऐसा होता है। तो स्टार्टिंग में मेरे भी कम ही आते थे नंबर, इतने ज़्यादा आते नहीं थे, और उसके बाद मैंने धीरे-धीरे इम्प्रूव किया था और लास्ट में आते आते काफ़ी अच्छे स्कोर आने लग गया था। तो ऐसा है, मतलब डेली बेस पे आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा।
हम्म। मतलब जो टाइम टाइम पे मोटिवेशन मिलती है उसकी बजाय कंसिस्टेंसी पे फोकस करना रहेगा और डिसिप्लिन के साथ में लगातार थोड़ा-थोड़ा आपको पढ़ते रहना है।
हाँ, हाँ। हम्म।
ये पूरी पढ़ाई के दौरान CLC का मैनेजमेंट और फैकल्टीज़ कैसे आपको हेल्प करती हैं कि आप अपनी कंसिस्टेंसी भी बनाए रखें और उसके साथ साथ आप मोटिवेट भी रहें कि ठीक है मुझे अच्छा स्कोर करना है और घर वालों का मेरा सपना पूरा करना है।
यही CLC की मतलब सबसे बड़ी सबसे बड़ी और सबसे अच्छी बात है कि वो एक हर एक बच्चे पे ध्यान देती है प्रॉपर। इसी वजह से मैं स्टार्टिंग में मेरे अगर लो मार्क्स भी आते तो, तो भी मेरे को टीचर्स का सपोर्ट मिला था अच्छा कि तेरे अच्छे आ सकते हैं, ऐसा है, मतलब सबको सपोर्ट किया जाता है, हर एक बच्चे पे ध्यान दिया जाता है। और वो भी अगर अच्छे से मेहनत करे तो उसके मार्क्स इजीली इम्प्रूव हो जाते हैं अगर वो मेहनत करेगा तो। तो CLC ने मतलब यही बहुत बढ़िया बात है कि वो हर एक बच्चे पे ध्यान देती है, ऐसा नहीं कि हाँ इसके नंबर अच्छे आ रहे हैं तो इस पर अब ध्यान देंगे, पूरे सब पे इक्वल मतलब ध्यान दिया जाता है।
अच्छी पढ़ाई करने के लिए ज़रूरी है कि आप मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से भी स्वस्थ रहें।
हम्म,
तो आपके स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए, मोटिवेट रखने के लिए और आपका हॉस्टल लाइफ जिसमें खाना भी इंक्लूड हो, ये सब पूरे साल कैसा रहा आपका यहाँ
हम्म। जी, जो होता है कि एक आपको बोलते हैं कि टेंशन मत लो, टेंशन मत लो। मैं ये बोलता हूँ भाई अगर आपको टेंशन लेनी है तो आपके करियर की आपको टेंशन होनी चाहिए। अगर आपको टेंशन नहीं है तो आप मतलब डिस्ट्रैक्ट भी होगे बीच बीच में, लेकिन टेंशन वो पॉजिटिव वे में लो कि हाँ मेरे को टेंशन है मेरे करियर की, तो उस करियर की टेंशन होनी चाहिए आपको।
पे? ओके।
और अगर आपके मार्क्स नहीं आ रहे तो भी आपको टेंशन होनी चाहिए जिससे आप और अच्छा पढ़ पाओगे, लेकिन उसको पॉजिटिव वे में लो भी मैं हाँ अगली बार इससे और अच्छा करूँगा, है ना।
हम्म।
तो वो वो चीज़ है कि आपको टेंशन को पॉजिटिव वे में लेना पड़ेगा और हमेशा मतलब पढ़ते रहना पड़ेगा ढंग से। और हॉस्टल में तो खाना वगैरह सही है वैसे, और बढ़िया है एकदम, हॉस्टल का माहौल भी बहुत बढ़िया है।
अच्छा, यहाँ पे आसपास में जैसे हम देखते हैं तो पिपराली रोड पे बहुत सारे फूड काउंटर्स हैं, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं, शाम को बच्चे बाहर निकलते हैं, खाते पीते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
आप जब गंगानगर से यहाँ आए तो उसके बाद में आप में इस तरह के बदलाव आए कि ठीक है अब शहर में आ गए, घर वाले तो पूछने वाले हैं नहीं, चलो आज बाहर चलते हैं, कुछ खाते पीते हैं, पार्टी करते हैं?
हम्म। नहीं, स्टार्टिंग में मैं ऐसा था कि मेरा मन नहीं लगा था, लेकिन फिर भी मैं जो स्टार्टिंग के तीन महीने जो मतलब मैं डिसिप्लिन में रहा था ना, वो मेरे को खुद को विश्वास नहीं होता, मैं इतना चेंज हो गया था, बहुत ज़्यादा चेंज हो गया था यहाँ पे आने के बाद, मैं बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन में था। दूसरा कि मैं उस उधर उस टाइम तो नहीं जाता था, लेकिन उस उसके बाद मैं नॉर्मल हो गया था। तो कभी-कभी ऐसे जा सकते हैं, लेकिन एक चीज़ याद रखो कि जब आपका अच्छा रिजल्ट आएगा ना, उसके बाद जब आप जाओगे तो तब आपको असली खुशी होगी, जब आप घर पे बता के जाओगे आप, तब का दिन मतलब वेट करो उस दिन का।
अच्छा, बहुत बढ़िया। अच्छा, आपके आसपास का जो फ्रेंड सर्किल होता है वो भी काफ़ी हद तक ये तय करता है कि आप कैसी सफलता आप प्राप्त करोगे या कैसा आप स्कोर करोगे।
हाँ।
आपका जो क्लोज फ्रेंड सर्किल था CLC में, उनमें जो आपके साथी थे उनके क्या हाल है, उनके सिलेक्शन हुए नहीं हुए?
हाँ। हाँ, हुए ना, सबके सबके बढ़िया ही है percentile, अच्छे अच्छे स्कोर आए हैं सबके। हम सभी आपस में बैठ के डिस्कस करते थे सभी, मतलब टीचर से अ, पहले हम खुद ही डिस्कस कर लेते थे और उसके बाद कॉमन डाउट होते थे ना तो वो हम टीचर से पूछ लेते थे, ताकि हमारा टाइम भी अलग से वेस्ट नहीं होता था ज़्यादा। तो कॉमन डाउट ही हम पूछ लेते टीचर से।
ओके।
और अ, क्या होता है कि अब अगर आपका अच्छा ग्रुप है ना, आप अगर आपका फ्रेंड सर्कल अच्छा है और आप आपस में अगर बातचीत करके अपने डाउट सॉल्व कर लेते हो तो उसमें आप ज़्यादा अच्छे से क्लियर कर पाते हो अपने डाउट।
ओके, ग्रेट, ठीक है।
हाँ, इसलिए बढ़िया।
CLC के बारे में जब भी स्टूडेंट से बात करते हैं तो एक तो नाइट कैंप और यहाँ की असेंबली जिसमें हनुमान चालीसा का पाठ कराते हैं, इसके बारे में हर कोई बात करता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
ये दोनों चीज़ों का आपके पूरे साल की पढ़ाई और इस सिलेक्शन का जो आपका स्कोर रहा है, इसमें कितना प्रभाव मानते हैं?
जी, ऐसा है कि अगर आपको मतलब मैं भी काफ़ी बार डीमोटिवेट होता है, हर हर एक इंसान होता है डीमोटिवेट, जो टेंशन होती है, नंबर कम मेरे भी आते थे, है ना। तो उस उस टाइम डेली असेंबली होती थी, मैं असेंबली आता था और बॉस बॉस जो मतलब मोटिवेट करते थे बहुत बढ़िया होता था, उससे काफ़ी एनर्जी मिलती थी। और उसके बाद नाइट कैंप से पहले ही असेंबली होती थी, उसके बाद नाइट कैंप होता था, तो नाइट कैंप भी बहुत बढ़िया होता था, उसमें मतलब अच्छे से पढ़ाई होती थी, सभी पढ़ रहे होते थे तो एकदम कोई डिस्टर्बेंस वगैरह नहीं होता था, सभी अच्छे से पढ़ लेते थे, डाउट्स वगैरह भी वहीं क्लियर हो जाते थे, तो बहुत बढ़िया लगी है, मतलब कैंप वगैरह बहुत सही है, सही है एकदम।
अच्छा, कभी ऐसा हुआ कि टेस्ट आपके हुए और उसमें नंबर कम आए हो?
हाँ, मेरे साथ काफ़ी बार हुआ है ऐसा, लेकिन उससे मैं ऐसा नहीं, मैंने मैंने एनालाइज किया पेपर को कि मैंने गलती क्या की और उस गलती को सुधारा मैंने अगले पेपर में इंस्टेंटली।
अच्छा, तो ये टेस्ट का स्कोर तो घर वालों को भी जाता होगा ना उनके फ़ोन पे?
हाँ, जाता है ना।
तो कभी हुआ घर वालों ने फ़ोन किया हो कि Ghanendra ये क्या कर रहा है?
हाँ, हुआ, स्टार्टिंग में हुआ है।
अच्छा।
उसके बाद मैंने खासकर 12th के बाद तो बिल्कुल मौका नहीं दिया घर वालों को ऐसा करने को, लेकिन उस टाइम हुआ है काफ़ी। स्टार्टिंग में होता है ना, मन भी नहीं लगता आपका, नई नई जगह पे आते हो तब हुआ है ऐसा, लेकिन मैंने ज़्यादा मौका नहीं दिया।
हम्म।
फिर फिर मैं अच्छा इम्प्रूव कर लिया मैंने हर एक जगह पे।
अच्छा, आ, समय है सोशल मीडिया का, हम भी सोशल मीडिया से हैं, इंटरव्यू कर रहे हैं, हम कोशिश करते हैं कि आप जैसे स्टूडेंट से बात करके बाकी जो स्टूडेंट्स हैं उनको आपका तरीके, आपके टिप्स मिलें जिससे वो मोटिवेट होके वो भी थोड़ा फोकस कर सके।
हम्म।
लेकिन ऐसे ही समय में सोशल मीडिया पे बहुत सारा कंटेंट है, बहुत सारे कोचिंग्स या ऐसे टीचर्स हो सकते हैं जो कहते हैं कि ठीक है हम पढ़ाते हैं, आप तो ऑनलाइन पढ़ो, और एग्ज़ाम से पहले इस तरह के मतलब है ना दूसरे कोचिंग्स के या फिर ऑनलाइन आप टेस्ट सीरीज़ है ज्वाइन कर लो।
हम्म।
आपने कभी ऐसा किया?
नहीं, ऐसा तो मैंने कभी नहीं किया ना सोचा, क्योंकि ऐसा होता है कि कभी कई कई सोचते हैं हम ऑनलाइन कर लेंगे, घर पे रह के कर लेंगे, ऑनलाइन हो जाएगा।
अगर आप डिसिप्लिन में नहीं हो तो डिसिप्लिन आपका तभी आएगा जब आप हॉस्टल में रहोगे और आप घर से बाहर निकलोगे और आप अकेले मतलब अलग से तैयारी कर कर रहे हो ना ऑफलाइन कोचिंग में, तो आप खुद को समझोगे उस चीज़ को। लेकिन अगर घर पे हो तो काफ़ी बच्चे ऐसे नहीं कर पाते, मतलब उनमें डिसिप्लिन नहीं आ पाता है फिर। इसलिए ऑनलाइन में मतलब आप डिस्ट्रैक्ट हो जाते हो काफ़ी बार, फ़ोन में कितनी चीज़ें होती है, आप कहाँ कहाँ भी डिस्ट्रैक्ट, काफ़ी काफ़ी टाइम अगर आप ना भी चाहो ना तो भी आपका टाइम बर्बाद हो ही जाता है, फिर आपको बाद में गिल्टी फील होता है कि हाँ इतना टाइम बर्बाद कर दिया मैंने, तो वो चीज़ है, इसलिए ऑफलाइन कोचिंग बढ़िया।
हम्म, राइट। तो अब आगे एडवांस की एग्ज़ाम होने वाली है कुछ ही दिनों में, उसकी तैयारी आप कैसे कर रहे हो?
उसकी बढ़िया चल रही है। मैं मतलब स्टार्टिंग से ही फोकस तो वैसे एडवांस पर ही है मेन, तो एडवांस ही करना है, एडवांस आईआईटी, आईआईटी ड्रीम है, आईआईटी जाना है, तो उसकी तैयारी बहुत बढ़िया चल रही है।
हम्म।
जो CLC में मतलब जो हमें सपोर्ट मिल रहा है, काफ़ी अच्छी डीपीपीज़ वगैरह मिल रही है, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मिल रहे हैं, हम सॉल्व कर रहे हैं, कोई भी अगर डाउट आए तो टीचर से पूछ लेते हैं, सही है एकदम, है ना। तो अच्छे अच्छे क्वेश्चन की प्रैक्टिस हो रही है और बढ़िया है, मतलब टेस्ट हो रहे हैं दो दो तीन तीन दिन में, तो टेस्टों में भी काफ़ी अच्छे मतलब इम्प्रूव कर लेते हैं, हमारी गलतियाँ सुधार लेते हैं, तो बढ़िया है, सब बढ़िया चल रही है एकदम तैयारी।
चलिए, बहुत बढ़िया। मैं चाहता हूँ अब जाने से पहले आपके जो फेलो स्टूडेंट्स हैं या आने वाले समय में जो JEE की तैयारी करने वाले बच्चे हैं, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, वो आप ज़रूर दें।
उनको मैं एक तो ये बोलूँगा कि अ, मतलब स्ट्रेस तो बिल्कुल लेना ही, मतलब इतना ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना कि भाई ऐसा नहीं हो रहा, आप उसको हर चीज़ को पॉजिटिव वे में लेना है कि हाँ मेरे को इस चीज़ को इम्प्रूव करना है अगले टेस्ट में। और एक तो एक सबसे बड़ी चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि काफ़ी बच्चे ना आजकल क्या हो गया कि मैथ का ऐसा ना फोबिया सा बन गया है कि मैथ काफ़ी बच्चे ना छोड़ के ही आ जाते हैं ऑलमोस्ट, इसलिए मतलब वो कुछ ज़्यादा नहीं कर पाते, मतलब मैथ छोड़ के आ जाते हैं, वो वैसे ऐसा डर सा बन गया मैथ में।
ओके। अच्छा,
ऐसा नहीं होता, आपको ना टाइम मैनेजमेंट करना पड़ेगा मैथ के अंदर। आप मैथ भी एक सब्जेक्ट है तो उसको आपको प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा, है ना। तो मैथ में टाइम ज़्यादा अच्छे से दे के उसके मतलब अच्छे खासे क्वेश्चन आपको करने पड़ेंगे, मैथ को आप छोड़ नहीं सकते, क्योंकि आजकल काफ़ी बच्चे मैथ छोड़ देते हैं। अगर आप करोगे तो मैथ हो जाएगी, लेकिन उसके लिए मेहनत आपको काफ़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी, अच्छी खासी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो आप तीनों सब्जेक्ट को इक्वल टाइम दें और एक, एक आधा सब्जेक्ट मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ मैं ये मैं छोड़ दूंगा, छोड़ना कुछ नहीं है, आपको सब कुछ अच्छे से करके जाना है ताकि पेपर फिर अच्छा ही जाएगा आपका। अगर आप अच्छे से करके जाओगे सब कुछ तो और बढ़िया होगा सब कुछ।
बहुत धन्यवाद Ghanendra. आप सुन रहे थे Ghanendra को। आप JEE Mains 2024 के CLC के टॉपर हैं, गंगानगर से आते हो, 99.87 percentile के साथ आपने CLC को टॉप किया है। आपने कुछ टिप्स दिए, कुछ ऐसी चीज़ें बताई जो कि स्टूडेंट्स को पढ़ाई करते टाइम ध्यान रखनी है और जिसके बेसिस पे आप भी अपना सिलेक्शन कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे ही टिप्स होते हैं जो टॉपर्स लोग जिन चीज़ों को फॉलो करते हैं, वरना बाकी पढ़ाई सबको सेम मिलती है, कोर्स कंटेंट सबको सेम मिलता है। कुछ चीज़ों पे आप ध्यान दे के और आप टॉपर बन जाते हैं, आप अपना सिलेक्शन अश्योर कर लेते हैं। इस interview के बारे में आपकी जो भी प्रतिक्रिया हो वो आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर साझा करें। कोई अगर और सवाल हो तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। सीकर संदेश के साथ बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।